HDFC bank में अकाउंट ओपन करना ऑनलाइन काफ़ी आसान है, लेकिन जब आप ऑनलाइन HDFC bank में अकाउंट ओपन करते हैं तब आपको पैसे मेंटेन करके रखना होता है मंथली। तो बेसिकली आज हम जानेंगे कि HDFC bank में कितना पैसा मेंटेन करके रखना होता है मंथली वाइज, और इसके अलावा क्या-क्या चार्जेस देना होता है HDFC bank में। अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए ताकि आपको पता चल जाए कि क्या-क्या चार्जेस लगने वाला है। तो HDFC bank का अभी ऑफिशियल चार्जेस वाले पेज पे है, जो कि आप अपने स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो चार्जेस है वो है नॉन मेंटेनेंस चार्जेस। तो इसमें देखिए तीन तरह के नॉन मेंटेनेंस करने होते हैं, एक मेट्रो सिटी अर्बन सिटी वालों के लिए, और दूसरा सेमी अर्बन वालों के लिए, और तीसरा रूरल एरिया के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं मेट्रो और अर्बन सिटी के लिए। तो अगर आप मेट्रो और अर्बन सिटी से हैं तो आपको HDFC bank में दस हज़ार रुपये मेंटेन करना होगा, और सेमी अर्बन से हैं तो आपको पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करना होगा, जो कि मैं भी कर रहा हूँ। और अगर आप रूरल एरिया से हैं तो आपको ढाई हज़ार रुपये मेंटेन करना होगा, दो हज़ार पाँच सौ रुपये। और अगर आप ये पैसे मेंटेन नहीं करते हैं तब आपको चार्जेस देने होंगे। चार्जेस आपको कैसे लगेगा अभी मैं आपको इस चार्ट के माध्यम से समझाता हूँ। तो अभी आपके स्क्रीन पे आपको एक चार्ट दिख रहा होगा जहाँ पे दो कॉलम आपको दिख रहे होंगे, एक मेट्रो अर्बन सिटी का कॉलम और एक सेमी अर्बन का कॉलम। मेट्रो और अर्बन का कॉलम में देखिए दस हज़ार रुपये रिक्वायरमेंट बैलेंस है, मंथली आपको मेंटेन करना है। अगर आप अपने अकाउंट में साढ़े सात हज़ार रुपये से लेके दस हज़ार रुपये के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको डेढ़ सौ रुपये नॉन मेंटेनेंस चार्जेस देना होगा मेट्रो और अर्बन सिटी के लिए। और अगर आप पाँच हज़ार रुपये से लेके साढ़े सात हज़ार के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको तीन सौ रुपये चार्जेस देना होगा मेट्रो और अर्बन सिटी के लिए। और वहीं पे ढाई हज़ार से लेके पाँच हज़ार के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको साढ़े चार सौ रुपये चार्जेस देना होगा। और जीरो रुपये से लेकर ढाई हज़ार के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको छः सौ रुपये चार्जेस देना होगा। वहीं पे बात करें सेमी अर्बन क्षेत्र वालों के लिए, यानी कि सेमी अर्बन में आप रहते हैं तो उसमें आपको अकाउंट मेंटेन करना है पाँच हज़ार रुपये। तो उसमें यहाँ पे देखिए अगर आप ढाई हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको डेढ़ डेढ़ सौ रुपये चार्जेस लगेगा। और जीरो रुपये से लेकर ढाई हज़ार रुपये के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको तीन सौ रुपये चार्जेस लगेगा सेमी अर्बन क्षेत्र के लिए। क्योंकि यहाँ पे जो भी आपका रिक्वायरमेंट बैलेंस है, मंथली जितना भी मेंटेनेंस बैलेंस बोला गया है उतना आपको मेंटेन करना ही है। अगर आप मेंटेन नहीं करते हैं, मेंटेनेंस बैलेंस से कितने के कितने बीच में रखते हैं तो ये चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे, आपके अकाउंट से डिडक्ट होगा नॉन मेंटेनेंस के नाम से। और आप बात करते हैं रूरल एरिया के लिए। रूरल एरिया में अगर आप रहते हैं, HDFC bank में ब्रांच है तो उसमें HDFC bank में आपका अकाउंट है तो उसमें आपको ढाई हज़ार रुपये मेंटेन करना होगा। ढाई हज़ार मेंटेन करते हैं तो इसमें कुछ इस तरह का है कि अपने अकाउंट में अगर आप एक हज़ार से लेके ढाई हज़ार से कम के अमाउंट रखते हैं तो उसमें आपको दो सौ सत्तर रुपये चार्ज देना होगा नॉन मेंटेनेंस। ये क्वार्टरली है, यानी कि हर तीन मंथ तक ये पैसा यहाँ पे सस्टेन नहीं रहता है तो आपको दो सौ सत्तर रुपये नॉन मेंटेनेंस चार्ज देना होगा। और ज़ीरो रुपये से लेके एक हज़ार के बीच में रखते हैं तो उसमें आपको साढ़े चार सौ रुपये पर क्वार्टर देना होगा, यानी हर तीन मंथ में आपको साढ़े चार सौ रुपये चार्ज आपसे किया जाएगा। रूरल एरिया वालों के लिए क्वार्टरली चार्ज किया जाता है और सेमी अर्बन और मेट्रो सिटी वालों के लिए मंथली चार्ज किया जाता है। इसमें और भी काफ़ी सारे बेनिफिट भी हैं, अगर चार्जेस हैं तो बेनिफिट भी आपको मिलते हैं। चेकबुक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है पच्चीस लीव्स का, अगर आप उससे एक्स्ट्रा चेकबुक मंगाते हैं तो उससे आपको चार्ज अलग से देना पड़ेगा। साथ में ऑनलाइन अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको एक बढ़िया डेबिट कार्ड भी देखने को मिलता है, जिसका 500 समथिंग चार्ज आपको पे करना पड़ेगा। और साथ में इसमें आपको चार फ्री ट्रांजेक्शन मिल जाता है। अगर आप उससे एक भी ज़्यादा ट्रांजेक्शन करते हैं तो डेढ़ सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन आपको चार्ज देना होगा। तो ये एक बड़ी चार्जेस है जो कि HDFC bank का अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो स्पेशली उन सभी कस्टमर के लिए अगर आप मंथ में चार बार से ज़्यादा ट्रांजेक्शन करते हैं तो आप हर ट्रांजेक्शन के लिए आपसे डेढ़ सौ रुपये चार्ज लिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।